नमस्कार दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है सौरभ एजुकेशनल प्रो में। तो हमारी एक सीरीज चल रही थी COUNTRIES OF THE WORLD की, तो उसका आज एक ये पार्ट थ्री है। तो इसमें आज की जो कंट्री है उसका नाम है GREENLAND। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। तो पहले GREENLAND की हम पोजीशन देख लेते हैं वर्ल्ड मैप में। तो देखिए, जैसे ये हमारा प्यारा भारत है, इसके ऊपर है चाइना और सबसे ऊपर है रशिया, जो कि वर्ल्ड की सबसे बड़ी कंट्री है। ये है अफ्रीकन कॉन्टिनेंट और इसके ऊपर है यूरोप, ओके, और ये है तुम्हारा अमेरिकन कॉन्टिनेंट, ये नॉर्थ अमेरिकन कॉन्टिनेंट है, ये साउथ अमेरिकन कॉन्टिनेंट है, ओके। तो सबसे ऊपर है कनाडा और नीचे है यूएसए। और अब GREENLAND को देख लेते हैं। तो GREENLAND ये है जो आर्कटिक ओशियन और अटलांटिक ओशियन के बीच में स्थित है, ओके। और इसके नीचे ही है एक आइसलैंड। ये GREENLAND सिर्फ नाम के लिए ही GREENLAND है, यहाँ पे सिर्फ आइस ही आइस है, आपको पूरा वाइट मिलेगा ये। यहाँ पे जो सबसे ज़्यादा इसका एरिया है कवर्ड है, वो आइस से कवर्ड है, ओके। तो इसके बारे में देख लेते हैं अब, चलिए शुरू करते हैं। तो जो GREENLAND है ये डेनमार्क की ऑटोनोमस स्टेट है, मतलब यहाँ पे डेनमार्क का अधिकार है। ये जो डेनमार्क की जो है एक ऑटोनो जो ऑटोनॉमी चलती है यहाँ डेनमार्क की चलती है, ओके। यहाँ गवर्न जो गवर्नमेंट जो है वो GREENLAND की है, बट लेकिन जो फंड वंड जो देता है वो डेनमार्क ही देता है, ओके। तो और जो ये GREENLAND है ये वर्ल्ड की सबसे लार्जेस्ट आइलैंड है, जो सबसे बड़ा द्वीप है ये वर्ल्ड का, ओके। चलिए आगे देखते हैं। तो GREENLAND दुनिया का सबसे बड़ा द्वीप है जो आर्कटिक और अटलांटिक महासागरों के बीच कनाडाई आर्कटिक द्वीप समूह के पूर्व में स्थित है। यह डेनमार्क के राज्य के भीतर एक स्वायत्त क्षेत्र है। तो यहाँ का ऑटोनॉमस स्टेट है ये। तो ये देख लीजिए, ये डेनमार्क है और ये है आपका GREENLAND, ओके। और ये आइसलैंड है इसके नीचे, और इधर है कनाडा, और ये है बैफिन बे। क्या इस एग्ज़ाम में क्वेश्चन आता है कि जो कनाडा और GREENLAND को कौन सी बे, मतलब कौन सी जो खाड़ी है वो अलग करती है, तो ये है बैफिन बे, बैफिन खाड़ी, ओके। और चलिए अब आगे देखते हैं। तो ये देखिए, ये है आपका कनाडा और बीच में है बैफिन बे और ये है GREENLAND। और GREENLAND की जो कैपिटल है नूक, ये इधर है। चलिए आगे देखते हैं। तो अब हम GREENLAND की ज्योग्राफी और क्लाइमेट देख लेते हैं, यहाँ का वातावरण जो भी है, ओके। तो GREENLAND दुनिया का सबसे बड़ा गैर महाद्वीपीय द्वीप है और कनाडा के संयुक्त राष्ट्र अमेरिका के बाद उत्तरी अमेरिका में सबसे तीसरा बड़ा सबसे बड़ा क्षेत्र है, ओके। GREENLAND उत्तर में आर्कटिक महासागर, पूर्व में GREENLAND सागर, दक्षिण पूर्व में उत्तरी अटलांटिक महासागर, दक्षिण पश्चिम में डेविस जलडमरू मध्य और पश्चिम में बैफिन बे और उत्तर पश्चिम में नार्स जलडमरू मध्य और लिंकन सागर से घिरा हुआ है। तो आप ये सब याद रखिए क्योंकि UPSC में पूछ लेते हैं ऐसे क्वेश्चन जो डिटेल्स में होते हैं कि इसके चार, इस तरफ इसके पश्चिम में कौन सी बे है और ये जो आपका कनाडा और इसको कौन सी बे अलग करती है, मतलब खाड़ी अलग करती है, तो ये सब पूछ लेते हैं। तो आपको अगर जो इसका पीडीएफ चाहिए तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल पे मैसेज कर सक, वो टेलीग्राम चैनल पे मैसेज कर सकते हैं, वहाँ पे आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। ओके, चलिए आगे देखते हैं। और जो यहाँ ये GREENLAND में दुनिया का सबसे बड़ा, जो ये GREENLAND है ये दुनिया का सबसे बड़ा राज्य राष्ट्रीय उद्यान भी है और यह दुनिया के क्षेत्रफल के हिसाब से सबसे बड़ा निर्भर क्षेत्र है। ओके, और देख लेते हैं। और जो यहाँ की कैपिटल है नूक, वहाँ का औसत जो डेली टेम्परेचर रहता है वो माइनस फिफ्टीन नहीं माइनस फाइव डिग्री रहता है। सॉरी ये फिफ्टीन हो गया, माइनस फाइव डिग्री से नाइन पॉइंट नाइन डिग्री रहता है पर डे का जो यहाँ टेम्परेचर है। बहुत ठंड होती है यहाँ पे। और यहाँ की जो सबसे हाईएस्ट एलिवेशन है, मतलब जो सबसे ऊंचा स्थान है वो है वान के रेंज में गुनबजोरन फजल्ड है। ओके, तो ये देखिए यहाँ सिर्फ टेन परसेंट जो है लैंड एरिया है और जो जो इसकी टोटल पॉपुलेशन है वो सिर्फ इस टेन परसेंट के एरिया में ही रहती है, बाकी तो इसमें सब आइस से ही घिरा हुआ है, सिर्फ आइस ही आइस मिलेगी आपको यहाँ पे नाइन्टी परसेंट एरिया में। ये देखिए ninety percent area snow. Okay, चलिए आगे देखते हैं। तो ये सॉवरेन स्टेट है कहाँ का, डेनमार्क का। और यहाँ की कैपिटल और लार्जेस्ट सिटी है नूक। यहाँ का टोटल एरिया है twenty one lakh sixty six thousand eighty six kilometre square. और जो वाटर है यहाँ पे एटी थ्री परसेंट है। और हाईएस्ट एलिवेशन अभी बताया था मैंने eight thirty seven hundred metre की है। और जो कि यहाँ की पॉपुलेशन है वो सिर्फ फिफ्टी सिक्स थाउजेंड ही है। और यहाँ की जो जीडीपी है वो वन पॉइंट एट बिलियन है और पर कैपिटा इनकम है thirty seven thousand dollar. Okay, और यहाँ की करेंसी है क्रोन। तो ये थी एक छोटी सी वीडियो GREENLAND के बारे में। अगर जो आपको ये पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.